राम सीरा राम, सीरा राम, जे जे राम राम सी बड़ा राम का नाम, जो सु मेरे भोपार हो जाए राम सी बड़ा राम का नाम, जो सु मेरे भोपार हो जाए बनेगे बिगड सारे कामरे प्राणी, उधार हो जाए राम सी बड़ा राम का नाम, जो सु मेरे भोपार हो जाए राम से बड़ा राम का नाम जो सुमीरे वो पार हो जाए उल्टा नाम जपत जग जाना वालमी की भए ब्रम्ह समाना महर्शी वालमी की जो अपनी प्रारम्धिक जीवन में कठोर नास्तिक हुआ करते थे किसी ने उन्हें मरा मरा कहने की आदत लगा दी मरा का उल्टा राम होता है और राम नाम की जाव का असर ये हुआ कि वालमिकी तीनों लोकों के प्रसिद विद्वान महर्शी वालमिकी बने और पूरी दुनिया जानती है कि प्रभु श्री राम की जीवनी रामचरित मानस की रचना उन्हों नहीं की उल्टा नाम जपत जग जाना वालमी की भई ब्रम्ह समाना उल्टा नाम जपत जग जाना वालमी की भई ब्रम्ह समान की भुलगा उनके पाप तमाम परमपत अंत में पाए राम से बना राम का नाम जो सुमीरे वो पार हो जाए सुमीरी पवन सुत पावन नामा अपने वश करी राखे उरामा सुमीरी पवन सुत पावन नामा अपने वश करी राखे उरामा वीर हनुमान जिने भक्त शिरोमनी हनुमान कहा जाता है उनकी तुलना ऐसे भक्तों में की जाती है जिनके वश में उनके भगवान भी रहते हैं ये सारा कमाल तो प्रभुष राम का है जो ऐसे दयालू है कि उनका नाम जो भी सच्चे हरदय से पुकारता है प्रभुष राम हर पल उसके समीप रहते हैं और इसलिए रामायन में भी कहा गया है सुमिरी पवन सुत पावन नामा अपने वश करी राखे उरामा है उनके दिल में बसे शीराम वो सीना पाड दिख लाए राम से बना राम का नाम जो सुमिरे वो पाड हो जाए कोशल्या माध्यान लगाई पुत्र रूप में राम कोशल्या माध्यान लगाई पुत्र रूप में राम कोशल्या माध्यान लगाई पुत्र रूप में राम को पाई जैसा कि हम सभी जानते हैं कि प्रभुशिर राम भगवान विश्नु के अवतार हैं मगर उनके जन्म से संबंदित एक बड़ी ही रोचक कहानी है राजा दशर्थ जब पुत्र की प्राप्ती के लिए पुत्र कामेष्ठी यक्य करा रहे थे तब अगनी देव हाथ में खील लेकर प्रकट हुए और माता कहकई माता कोशल्या और माता सुमित्रा को दिये तब जाकर माता कोशल्या ने भरवान राम को जन्म दिया कोशल्या माध्यान लगाए पुत्र रूप में राम को पाए अवद में जनम लिये शीराम जो पावन धाम कहलाए राम से बना राम का नाम जो सुमिरे वो पाड हो जाए पाप और पापी से हारे धरती से जब संत पकारे त्रेता युग में एक वक्त था जब सारे रिशी महर्शी राक्षसों के अप्याचार से परिशान रहा करते थे राक्षस रिशियों के हर पुनीत कारी में बाधा डाल दिया करते थे रिशियों की पुकार सुनके भगवान विश्णू प्रभु शिराम के रूप में धरती पर आए तथा भक्त और धर्म की रक्षा के लिए सारे राक्षसों का वद किया और फिर रिशी गण खुशी खुशी अपनी कुटिया में रहने लगे पाप और पापी से हारे धरती से जब संत पुकारे राम की ये असुरों का संहार धरम द्वज आके लहराए राम से बना राम का नाम जो सुमीरे बोपार हो जाए जनम लेत तुलसी बोले राम राम बोला बड़ा उनका नाम जनम लेत तुलसी बोले राम राम बोला बड़ा उनका नाम रामायन के रचैता महा कभी तुलसी दास जी जिनका जब जनम हुआ था तो उनकी मूँ से पहला शब्द जो निकला था वो राम था तब लोगों ने उनका नाम राम बोला रखा था बड़े बड़े ज्यानियों ने ये अनमान पहले ही लगा लिया था ये बच्चा बड़ा होकर बहुत बड़ा वित्वान बनेगा और ठीक वैसा ही हुआ महारशी तुलसी दास को कौन नहीं जाता जनम लेत तुलसी बोले राम बोला पड़ां का नाम अन्त में दरश दिये श्री राम रमायन उनसे लिखवाए नाम से बना नाम का नाम जो सु मेरे वो पाल हो जाए राम नाम पथर तैराए सागर पे से तू बनधवाए लंका पर चड़ाई करने के लिए जब समुद्र पर पुल बनाया जा रहा था तब नलनिल जिस पथर पर राम लिख दे रहे थे वो पथर तैर जा रहा था प्रभुशिर राम ने भी एक पथर पर राम लिखकर उसको जैसे ही फैका वो पथर डूब गया हैरान होकर प्रभुश राम ने नलिल से पूछा कि ऐसा क्यों हुआ तब नलिल ने बड़ी ही गंभीर बात प्रभुश राम को बताई कि भगवन आप जिसे छोड़ दे उसे डूबने से भला कौन बचा सकता है राम नाम पथर तैराए सागर पे से तू बंधवाए शिला पे लिख दिया श्री राम वो पथर डूब ना पाए राम से बना राम का नाम जो सु मीरे वो पाल हो जाए शबरी बैठी आस लगाए कुटिया में प्रभु राम जी आए आज इनसान जात पात के चकर में इनसान से ही नफरत करने लगा है मगर हम जिनकी पूजा करते हैं वो प्रभु राम एक भीलनी के हाथ का जूठा बेर खाय थे उसी जूठे बेर को लक्षमन जी ने खाने से इनकार कर दिया था फिर उसी बेर का उपयोग लक्षमन जी की जान को बचाने के लिए किया गया था मर्यादा पुर्शोतम भगवान राम का ये गुण जिसका हम सब को पालन करना चाहिए शबरी बैठी आस लगाए कुटिया में प्रभुराम जी आए भगत के वश में हुए भगवान वो जूठे बेर भी खाये ग्राम से बना लाम का नाँ जो सु मिरे बोपाल हो जाए